Happy Navratri to all of you. Welcome to the complete medical solution. आज हमारी क्लास है रिलेटेड टू ब्रेन। जो हम आज टॉपिक जिसके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं ब्रेन। देखो ब्रेन क्या होता है और क्या इसका रोल होता है हमारी बॉडी में, तो उसके बारे में आज हम बात करते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, what is brain. जैसे कोई भी टॉपिक है तो उसको इंट्रोडक्शन कराते हैं, what is brain. तो क्या होता है, the brain is one of the most important organ in your entire body. देखो जो ब्रेन होता है वो क्या होता है कि बॉडी का सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है, क्योंकि ब्रेन का ही सबसे इंपॉर्टेंट रोल रहता है हमारी बॉडी में मूवमेंट वगैरह, कुछ भी सोचने की क्षमता, जो भी हम सोचते हैं, समझते हैं या जो भी डिसीजन लेते हैं, लेना होता है हमें, तो उसमें क्या होता है कि ब्रेन का सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो क्या हो गया था, brain is one of the most important organ in your entire body. ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं it controls everything in the human body. तो ह्यूमन बॉडी का जितना भी कंट्रोल होता है, जो हमारी बॉडी का कंट्रोल होता है कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना चाहिए, मतलब जो भी बॉडी को हमें कंट्रोल करना, मूवमेंट वगैरह, तो वो सब किसका रोल होता है, ब्रेन का। नेक्स्ट है the human brain is the centre of the nervous system. ये क्या होता है कि मतलब सेंटर होता है, नर्वस सिस्टम का सेंटर होता है क्या, ब्रेन। ठीक है, the brain is protect by the thick skull. ये हो गया ब्रेन। क्या है ये इमेज ऑफ ह्यूमन ब्रेन। देखो इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है ब्रेन का। ठीक है, ब्रेन मतलब जो भी कंट्रोल हमारी बॉडी का होता है वो सब रिलेटेड ब्रेन से रहता है। ठीक है, ये ब्रेन हमारे क्या होता है, ये देखो माइंड में ये हमारा ब्रेन है। अब जैसे कोई पूछता है यहाँ से कि ब्रेन, जैसे ब्रेन हमारा टॉपिक चल रहा है तो उसके बारे में डीपली डिस्कशन करते हैं, तो साइज, साइज जैसे पूछते हैं कि ब्रेन का साइज क्या होता है, तो आप बताओगे तेरह सौ से, ठीक है, साइज ऑफ ब्रेन। ये कहीं एमसीक्यू से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि साइज ऑफ ब्रेन, ब्रेन का साइज क्या होता है, तो तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम। ठीक है, ये इसका वेट हो गया। और लेंथ इसकी क्या होती है, पंद्रह centimetre long, fifteen centimetre long, ये उसकी लेंथ हो गई। और तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम वेट हो गया ब्रेन का। ठीक है, ह्यूमन ब्रेन का weight. What does the brain do, ठीक है, क्या करते हैं ब्रेन से, the brain helps you to think, move, speak and lots more. जो भी हम सोचते हैं, ठीक है, मूवमेंट करते हैं, जो भी बोलते हैं हम, ठीक है, या और भी बहुत सारे जो भी रहता है डिसीजन वगैरह, तो सब उसमें किसका रोल होता है, ब्रेन का। ये हेल्प करता है ब्रेन कि क्या हमें डिसीजन लेना चाहिए, क्या करना चाहिए, तो वो सब डिपेंड करता है ब्रेन पे। It controls all the organ inside your body which includes pumping your heart and moving your muscles. तो उस सब पे कंट्रोल किसका होता है, ब्रेन का कंट्रोल होता है।
ठीक है, ये देखो स्ट्रक्चर, ब्रेन का स्ट्रक्चर। ह्यूमन ब्रेन के वेट की बात हो गई, ठीक है, तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम होता है। ये आपको मेनली याद रखना चाहिए, कहीं भी कोई पूछ लेता है या रिलेटेड आ जाता है कहीं। नेक्स्ट हम बात करते हैं डिफरेंट चैम्बर्स। डिफरेंट चैम्बर्स में हमारा क्या आता है, the biggest part of the human brain is the cerebellum. ठीक है, ये क्या होता है, ह्यूमन ब्रेन का सबसे बिगेस्ट पार्ट होता है, which helps you to think and memorize things such as solving math problems. ठीक है, जो भी सोचने वगैरह का सब काम होता है किसका होता है, सेरिबेलम। ठीक है, ये क्या होता है कि बॉडी का जो हमारा ब्रेन होता है उसका सबसे बिगेस्ट पार्ट होता है। Next, the brain stem helps you keep breathing. The pituitary gland is the part of the controls your growth. ठीक है, जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है वो क्या करती है, कंट्रोल करती है और ग्रोथ को। ठीक है, ये क्या होता है, द पार्ट, एक पार्ट होता है। The hypothalamus is like thermometer that keeps your body at the right temperature. The amygdala is bunch of cells that controls your emotions. ये क्या होगा, डिफरेंट चैम्बर्स ऑफ ब्रेन, मतलब क्या पार्ट होता है और इसका क्या रोल होता है। ठीक है, नेक्स्ट आगे हम बात करते हैं ह्यूमन ब्रेन एनाटॉमी। ठीक है, ह्यूमन ब्रेन एनाटॉमी की बात करते हैं तो इसमें ये देखो, these are frontal lobe, ये हमारा क्या है, फ्रंटल लोब है, ये हमारा पैराइटल लोब है, ठीक है, ओसीपिटल लोब, ठीक है, सेरिबेलम, स्पाइनल कॉर्ड और टेम्पोरल लोब। ये क्या हो गया, ह्यूमन ब्रेन एनाटॉमी। जो भी मतलब ब्रेन है उसका स्ट्रक्चर है और स्ट्रक्चर में कौन सा पार्ट कहाँ होता है, कहाँ फ्रंटल लोब होता है, कहाँ पैराइटल लोब होता है, कहाँ ओसीपिटल, ठीक है, सेरिबेलम है, स्पाइनल कॉर्ड है और टेम्पोरल लोब। ये क्या होता है, ह्यूमन ब्रेन एनाटॉमी के ये पार्ट होते हैं। जो भी ब्रेन है तो उसका ये पार्ट है और कौन सा पार्ट कहाँ होता है तो वो सब आपको बताया गया है इस पर। ठीक है, और ये देखो ये स्ट्रक्चर दिया गया है, ये हमारा ह्यूमन ब्रेन है, ठीक है, ह्यूमन ब्रेन है, ये चिंपांजीज का है, ठीक है, ये मूसक है और ये माउस वगैरह। तो ये ह्यूमन ब्रेन का स्ट्रक्चर है। इसके साइज के बारे में बताई, तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम इसका साइज होता है, ठीक है, पंद्रह सेंटीमीटर लेंथ होती है इसकी। और जैसे ब्रेन की बात करते हैं, इसमें थ्री टाइप से इसे डिवाइड किया जाता है। थ्री बेसिक यूनिट होती है ब्रेन की, ठीक है। फर्स्ट हमारा क्या होता है, फोर ब्रेन होता है, और सेकंड हमारा क्या होता है, mid brain. Fore brain, mid brain and hind brain, ठीक है। ये तीन टाइप से इसका डिवाइड करते हैं ब्रेन को, ठीक है। डिवाइडेड थ्री बेसिक यूनिट होती है ब्रेन की।
फर्स्ट हमारा क्या होता है? फोर ब्रेन होता है, सेकंड हमारा मिड ब्रेन होता है, and last one is hind brain. ये हमारा ब्रेन का टाइप्स हो जाते हैं। ठीक है, टाइप्स के बारे में हमने डिस्कशन किया, साइज, शेप और क्या इसका रोल होता है हमारी बॉडी में, तो उसके बारे में हमने डिस्कशन किया है। रिलेटेड और भी आपको कोई कंफ्यूजन रहता है इस टॉपिक से तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या आगे आपको जो भी एग्जाम, जो भी सॉल्विंग चाहिए या मतलब कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना है तो कमेंट सेक्शन में आप बोल सकते हैं। Thanks for watching this video, please like, share and subscribe. Thank you.